C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। चौदहवां पाठ, स्मार्ट चार्ट, पृष्ठ एक सौ बासठ। कितने घंटे? हम सभी को टेलीविजन यानी टीवी देखना या रेडियो सुनना अच्छा लगता है। यहाँ पर दो Chitr दिखाए गए हैं। इन चित्रों में कुछ बच्चे रेडियो सुन रहे हैं और कुछ बच्चे टीवी देख रहे हैं। क्या तुम जानते हो कि हम इसमें कितना समय बिताते हैं? कॉपी में एक हफ्ते तक लिखो कि रोज तुम कितनी देर टीवी देखते हो या रेडियो सुनते हो। एक सप्ताह में टीवी देखने या रेडियो सुनने में रिक्त स्थान घंटे लगे। इस तरह एक महीने में तुम्हारे लगभग तीस गुणा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान घंटे लगे। अपने दोस्तों से भी एक हफ्ते में बिताया गया समय पूछो और तालिका पूरी करो। यहां पर एक तालिका दी हुई है जिसके दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय और दूसरे भाग में लिखा है बच्चों की Sankhya. अब तुम इस तालिका को खुद भरो। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय छह घंटे से Zyada, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय छह घंटे, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय पांच घंटे, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय चार घंटे, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय तीन घंटे, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय दो घंटे, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय एक घंटा, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। एक हफ्ते में टीवी देखने या रेडियो सुनने में लगाया गया समय शून्य घंटा या नहीं देखने वाला, बच्चों की Sankhya रिक्त स्थान। यहां पर एक चिड़िया को टीवी देखते हुए दिखाया गया है। चिड़िया कहती है, मैं 24 घंटे टीवी देखती हूँ, ये मेरे लिए अच्छा है या बुरा? पृष्ठ एक सौ तिरसठ। तालिका से मालूम करो, टीवी देखने में या सुनने में रिक्त स्थान बच्चे एक हफ्ते में छह घंटे से Zyada समय बिताते हैं।
टीवी देखने या रेडियो सुनने में रिक्त स्थान बच्चे बिल्कुल भी समय नहीं बिताते। टीवी देखने या रेडियो सुनने में ज्यादातर बच्चे एक हफ्ते में रिक्त स्थान घंटे बिताते हैं और टीवी देखने या रेडियो सुनने में रिक्त स्थान बच्चे तीन घंटे से Zyada समय बिताते हैं। कौन सा कार्यक्रम? टीवी या रेडियो पर अलग-अलग तरह के कार्यक्रम जैसे कार्टून, समाचार, खेल, संगीत, नाटक, धारावाहिक आदि आते हैं। जूही के पिताजी को धारावाहिक देखना पसंद है। उसकी माताजी खेल देखना पसंद करती हैं। जूही को समाचार संबंधी कार्यक्रम पसंद हैं। एक, अपने घर के लोगों से कहो कि वो एक कार्यक्रम बताएं जो उन्हें पसंद है और एक कार्यक्रम जो उन्हें नापसंद है। यहां पर एक तालिका दी गई है जिसके तीन भाग हैं। पहले भाग में लिखा है परिवार के सदस्य, दूसरे में लिखा है पसंदीदा कार्यक्रम और तीसरे में लिखा है नापसंद कार्यक्रम। परिवार के सदस्य माताजी, पसंदीदा कार्यक्रम रिक्त स्थान, नापसंद कार्यक्रम रिक्त स्थान। परिवार के सदस्य पिताजी, पसंदीदा कार्यक्रम रिक्त स्थान, नापसंद कार्यक्रम रिक्त स्थान। अब बाकी के खानों को तुम खुद भरो। घर के सबसे Zyada लोगों को जिस तरह के कार्यक्रम पसंद हैं रिक्त स्थान। सबसे Zyada लोगों को जिस तरह का कार्यक्रम नापसंद है रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ चौसठ। दो, अपने 20 दोस्तों से पता करो कि उन्हें कौन सा कार्यक्रम पसंद है और कौन सा कार्यक्रम नापसंद है और तालिका में लिखो। यहां पर एक तालिका है जिसके तीन भाग हैं। पहले में लिखा है कार्यक्रम के प्रकार, दूसरे में पसंद करने वाले बच्चों की संख्या और तीसरे में नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या लिखी है। अब इस तालिका को भरो। कार्यक्रम के प्रकार, समाचार, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान, नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान। कार्यक्रम के प्रकार, धारावाहिक, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान, नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान। कार्यक्रम के प्रकार, कार्टून, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान, नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान। कार्यक्रम के प्रकार, हास्य, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान, नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या, रिक्त स्थान।
कार्यक्रम के प्रकार खेल, पसंद करने वाले बच्चों की संख्या रिक्त स्थान, नापसंद करने वाले बच्चों की संख्या रिक्त स्थान। कौन सा कार्यक्रम सबसे Zyada बच्चों को पसंद है? रिक्त स्थान। कौन सा कार्यक्रम सबसे कम बच्चों को पसंद है? रिक्त स्थान। कितने बच्चों को खेल संबंधी कार्यक्रम पसंद हैं? रिक्त स्थान। क्या कोई ऐसा कार्यक्रम भी है जिसे कोई भी पसंद नहीं करता? हाँ या ना? अगर हाँ तो कौन सा? रिक्त स्थान। यहां एक कविता दी गई है। कविता का शीर्षक है, कौन है मेरा मित्र। आइए अब कविता को पढ़ते हैं। एक मेरा दोस्त है, रहता मेरे साथ, साथ देता हमेशा, दिन हो या रात। मैं भागूं तो वो भी सरपट भागे, कभी मैं आगे तो कभी वो आगे। होता जब अंधेरा वो देता ना दिखाई, कौन है मेरा दोस्त ये बूझो देखें भाई। यहां पर एक Chitr में एक व्यक्ति और एक पेड़ को दर्शाया गया है। पृष्ठ 165। कविता को ध्यान से पढ़ो और नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो। क, कविता में कौन सा शब्द सबसे Zyada बार आया है? रिक्त स्थान। ख, किस अक्षर का प्रयोग सबसे Zyada हुआ है? रिक्त स्थान। ग, कौन सा अक्षर सबसे कम बार आया है? रिक्त स्थान। अपनी भाषा की किताब से अपनी पसंद का कोई भी पैरा लो, उसे ध्यान से पढ़ो और पता करो। क, कौन सा शब्द सबसे Zyada बार दोहराया गया है? रिक्त स्थान। कितनी बार? रिक्त स्थान। ख, कौन सा शब्द सबसे कम बार दोहराया गया है? रिक्त स्थान। ग, कौन सा अक्षर सबसे Zyada बार आया है? रिक्त स्थान। और घ, कौन सा अक्षर सबसे कम बार आया है? रिक्त स्थान। मनपसंद खाना। बच्चे आपस में बातें कर रहे थे कि वो सुबह कौन सी चीजें खाते हैं, जैसे कि चावल, गेहूं, ज्वार, बाजरे आदि से बनी चीजें। यहां पर पांच बच्चे हैं जो आपस में बातें कर रहे हैं। पहला बच्चा बोला, मैं चावल और उससे बनी चीजें खाता हूं। दूसरा बच्चा बोला, मैं गेहूं से बनी चपातियां खाता हूं। एक लड़के ने कहा, लेकिन मैं बाजरे की रोटी खाती हूं। दूसरी लड़की बोली, मैं जौ से बना सत्तू पीना पसंद करती हूं। एक दूसरा बच्चा बोला, मेरी पसंद रागी से बनी दलिया है।
पृष्ठ एक सौ छियासठ। अपनी कक्षा के बच्चों से पता करो और तालिका को भरो। यहाँ पर एक तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है मुख्य भोजन और दूसरे में लिखा है व्यक्तियों की संख्या। अब तालिका को पढ़ते हैं। मुख्य भोजन चावल, व्यक्तियों की संख्या रिक्त स्थान। मुख्य भोजन गेहूँ, व्यक्तियों की संख्या रिक्त स्थान। अब तुम तालिका को खुद पूरा करो। इस तालिका को देखो और बताओ, ज्यादातर लोग किस भोजन को पसंद करते हैं? रिक्त स्थान। चावल खाने वाले बच्चों की तुलना में गेहूँ खाने वाले Zyada, कम या बराबर हैं। गेहूँ खाने वाले बच्चों की तुलना में ज्वार या बाजरा खाने वाले कम या Zyada हैं। नाटक की तैयारी। कक्षा के सभी बच्चे एक नाटक की तैयारी कर रहे हैं। कुछ बच्चे नाटक में अभिनय कर रहे हैं और कुछ नाटक के लिए कपड़ों का इंतजाम कर रहे हैं। कुछ नाटक के सेट के लिए मेज कुर्सियाँ ला रहे हैं। यहाँ पर बच्चों को नाटक की तैयारी करते हुए दिखाया गया है। पृष्ठ एक सौ सड़सठ, नाटक चार्ट। यहाँ पर एक चार्ट दिखाया गया है जिसमें खड़ी लाइन में बाईं तरफ बच्चों की संख्या लिखी है और पड़ी रेखा में लिखा है अभिनय करने वाले, कपड़े इकट्ठे करने वाले, संगीत देने वाले और सेट बनाने वाले। यहाँ पर त्रिभुज के माध्यम से बच्चों को दिखाया गया है। एक त्रिभुज यह दिखाता है तीन बच्चों को। अब इस नाटक चार्ट को पढ़ते हैं। अभिनय करने वाले तीन त्रिभुज, कपड़े इकट्ठे करने वाले दो त्रिभुज, संगीत देने वाले चार त्रिभुज और सेट बनाने वाले दो त्रिभुज। अब इन प्रश्नों के उत्तर दो। क, नाटक में कितने बच्चे अभिनय कर रहे हैं? ख, कौन से बच्चे Zyada हैं, सेट बनाने वाले या अभिनय करने वाले? ग, कौन सा काम सबसे Zyada बच्चे कर रहे हैं? और घ, कितने बच्चे कपड़ों को इकट्ठा कर रहे हैं? किसका सिर सबसे बड़ा है? रद्दी कागज की लंबी पट्टियाँ काट लो। एक एक पट्टी अपने हर दोस्त को दे दो। अब एक पट्टी अपने सिर के चारों तरफ लपेट लो और बाकी बची पट्टी को फाड़ दो। अब बड़े कागज पर एक लाइन में इनको चिपका दो।
यहां पर एक कागज दिखाया गया है और उस पर बिंदुओं की सहायता से चार पंक्तियां दिखाई गई हैं और यहां पर एक कैंची भी है। पृष्ठ एक सौ अड़सठ। कुछ बच्चों ने अपनी पट्टियों को चिपकाकर इस तरह का चार्ट बनाया। तुम्हारा चार्ट भी कुछ ऐसा ही दिखना चाहिए। स्केल का उपयोग करके अपने चार्ट से मालूम करो। सबसे लंबे कागज की पट्टी की कुल लंबाई रिक्त स्थान सेंटीमीटर है, इसलिए सबसे बड़ा सिर रिक्त स्थान सेंटीमीटर होगा। सबसे छोटे कागज की पट्टी रिक्त स्थान सेंटीमीटर है। ये सिर रिक्त स्थान का है। यहां पर एक चार्ट है जिस पर पांच बच्चों के नाम अलग-अलग रंग की पट्टियों पर लिखे हैं। ये नाम इस तरह से हैं। हरी पट्टी नाम मधु, उससे छोटी नीली पट्टी नाम रमेश, उससे छोटी पीली पट्टी नाम समीना, उससे छोटी बैंगनी पट्टी नाम सादिक और सबसे छोटी पट्टी संतरी और नाम रोहित। चपाती चार्ट। एक स्कूल के सभी बच्चे अलग-अलग गतिविधियों में भाग लेते हैं। यहाँ पर एक Chitr में बच्चों की तीन मंडलियों को दिखाया गया है। ये मंडलियां हैं खेल मंडली, बाग बगीचा मंडली और चित्रकला मंडली। इस Chitr में बच्चे अलग-अलग गतिविधियां कर रहे हैं। दिया गया चपाती चार्ट अलग-अलग मंडलियों में बच्चों की संख्या दिखाता है। यहाँ पर एक गोला है जिसके आधे भाग को पीले रंग से दिखाया गया है और ये खेल मंडली को दर्शाता है। इसके बाकी आधे भाग को दो बराबर भागों में बांटा गया है और इस गोले का दूसरा भाग बैंगनी रंग का है जो बाग बगीचा मंडली को दर्शाता है और इसका तीसरा भाग हरे रंग का है जो चित्रकला मंडली को दर्शाता है। पृष्ठ एक सौ उनहत्तर। चार्ट से हमें पता चला कि क कक्षा के आधे बच्चे खेल मंडली में भाग लेते हैं, ख Ek-Chauthayi छात्र बाग बगीचा मंडली के सदस्य हैं और ग Ek-Chauthayi बच्चे चित्रकला मंडली के सदस्य हैं। अगर स्कूल में 200 छात्र हैं तो इस चार्ट को देखकर हर मंडली में सदस्यों की संख्या बताओ। खेल मंडली में रिक्त स्थान सदस्य हैं, बाग बगीचा मंडली में रिक्त स्थान सदस्य हैं और चित्रकला मंडली में रिक्त स्थान सदस्य हैं। बारिश में भीगना। बारिश में भीगना किसे पसंद है? अपने दोस्तों से बातचीत करने के बाद एक बच्चे ने दिया गया चपाती चार्ट तैयार किया।
यहां पर एक चपाती चार्ट है। यह दर्शाता है जो बारिश में भीगना पसंद करते हैं और छोटा वाला भाग नीले रंग का है। यह दर्शाता है जो बारिश में भीगना पसंद नहीं करते। इसके साथ ही एक अन्य Chitr में तीन बच्चे दिखाए गए हैं। एक बच्चा बारिश में भीग रहा है और दो बच्चे छप्पर के नीचे बैठे हैं। साथ ही एक पेड़ भी है। चपाती चार्ट को देखो और बताओ। एक, कितने बच्चे बारिश में भीगना पसंद करते हैं? क, आधे, ख, Ek-Chauthayi, ग, Teen-Chauthayi. दो, कितने बच्चे बारिश में भीगना पसंद नहीं करते? क, आधे, ख, Ek-Chauthayi, ग, Teen-Chauthayi. पृष्ठ 170। अगर कक्षा में बच्चों की संख्या 28 है तो उन बच्चों की संख्या बताओ जो बारिश में भीगना पसंद करते हैं, रिक्त स्थान। जो बारिश में भीगना नहीं पसंद करते, रिक्त स्थान। चाय, कॉफी या दूध। बच्चों से पूछा गया कि उन्हें सबसे Zyada क्या पसंद है, चाय, कॉफी या दूध। यहां पर एक तालिका दी गई है जिसके दो भाग हैं। पहले में लिखा है पीना पसंद है और दूसरे में लिखा है बच्चों की संख्या। आइए अब तालिका पढ़ते हैं। पीना पसंद है दूध, बच्चों की संख्या 20। पीना पसंद है कॉफी, बच्चों की संख्या 10। पीना पसंद है चाय, बच्चों की संख्या 10। कुल बच्चों की संख्या रिक्त स्थान। यहां पर केतली से कप में चाय को डालते दिखाया गया है। तालिका के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दो। दूध पसंद करने वाले बच्चे कुल बच्चों के एक बटा चार या एक बटा दो हैं। कॉफी पसंद करने वाले बच्चे कुल बच्चों के एक बटा चार या एक बटा दो हैं। एक चपाती चार्ट बनाकर चाय, कॉफी और दूध पसंद करने वालों को दर्शाओ। इसी के साथ इस पुस्तक का चौदहवां और आखिरी पाठ स्मार्ट चार्ट अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.